आप देख रहे हैं इसकी यूट्यूब चैनल आज हम एक और पंप चेक करने के लिया है नहर के ओपर यह आठ इंची के अंदर है जो के इसकी जो लंबाई हो सोला फट के करीब है छोटे पीटर इंजन के साथ इसको में इन्शाला चेक करेंगे कर देखें कि यह जो इंजन है वो क्या करता है रियल में जैसे जो भी मसले में पेश आते हैं वही आपके सामने हम रख रहे हैं आप देख लिए जीए का कभी बैल्ट का निकल जाना है क्योंकि यह प्रापर सेटिंग नहीं होती अनली फ़र डेमो होता है आपको हम डेमो देत हमने देखा हमने के हाथ के साथ ही पकड़ा हुआ हलकी नार्मल सी रेस देते हैं तो पानी जबरतस है वह उठा रहा है लेकिन अगर इसको हम प्रापर फिटिंग के साथ करेंगे तो फिर यह और भी अच्छी इसकी प्रफॉमस हो जाएगी क्योंकि यह कोई पकी फिटिंग होगी तो यह मसले मसायल इसके अंदर जो है वो नहीं आते क्योंकि यह नॉर्मलिया जो समझते मेकानिक चेक करने के लिए उसके अंदर जो लोड अगर हो तो यह कभी भी ऐसा ना चले इसका लोड जो है मैं समझता हूँ के 0% हो जाता है इसलिए इतना असानी से यह चल पा तो यह चैकिंग के लिए रखी हमने वीडियो आपके लिए तो यह 15 फिट नीचे है यानिके ठीक है और चार फिट की जो है इसकी डिलीवरी है 15 फिट का जो सेक्शन है जो आपको इस वीडियो के अंदर जो पंप नदर आ रहा और यह पंप हमने उकाडा के लिए बनाया च पहले आप मुएना को कहा था कि इसको रसा लगा कर खेंचा तो अब इसकी पानी के थ्रो जो है फ्लो और भी ज्यादा बढ़ गया यह देखे रसा डालावा क्योंकि अकेले से यह जो है इंजिन जो है वो काबू नहीं हो रहा था अब आपके सामने यह देखें बेल्कुल पर हमने लेके जाना तो नहर के उपर हमें चेकी कर सकते हैं प्रापर फिटिंग नहीं होती लेकिन आपको दिखाने और कमकसर सिर्फ यह है कि इस पंप का जो है वो लोड बिल्किल भी नहीं होता अगर इसका लोड हो तो यह मैं समझता हूं में कहने का तरह समझते हैं तो क दौाओं में याद रखिएगा इसके उपर आप देखें फ्लो बहुत अच्छा है चले दौाओं में याद रखिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए लिए अल्हाफिज